वर्ल्ड कप 2023 धमाल मचाने लगा है अभी एक हपते भी नहीं हुए हैं कि रोमांच की हदें पार होने लगी हैं अभी बुद्वार तक सिर्फ 9 मैश खेले गए हैं लेकिन इस छोटे से अंतराल में ही इतने सारे रिकॉर्ड्स बन गए हैं इतने ऐसे ऐसे कारणामें देखने को मिल रहे हैं कि ऐसा लगता है कि इतिहास में वर्ल्ड कप हिस्ट्री में यह सबसे रोमांचक वर्ल्ड कप साबित होगा मैं यह क्यों कह रहा हूं इसकी बात करेंगे लेकिन अगर मैं पिछले 4-6 दिन की बात करूं तो मैं बताऊं कि वर्ल्ड कप हिस्ट्री में सबसे ज दिल्चस्प रिकार्ट लेकर आके आया हूं जो पहले कभी देखने को नहीं मिले तो बात सबसे पहले वर्ल्ड कप की सबसे बड़े स्कोर की यह है रिकार्ट बनाया खभी चोकर्स कहीं जाने वाली टीम जिस टीम पर ठखपा लग चुगा है कि यह वर्ल्ड कप की यह क्रिकेट की चोकर्स है वही उसी टीम ने यानि साउथ अफरिका ने स्रिलंका के खिलाब पांच बिकेट पर 428 रन बनाए और यह इस तरह से वर्ल्ड कप हिस्ट्री में सबसे बड़ा स्कोर बनाने का रिकॉर्ड अपने नाम कर लिया इस से पहले है यह रिकार्ड आस्ट्रेलिया के नाम था आस्ट्रेलिया ने 2015 में अफगानिस्तान के खिलाब 417 रन बनाए थे जो इस मैच से पहले तक यानि इस वर्ल्ड कप से पहले तक भी कह सकते हैं कि वर्ल्ड कप हिस्ट्री में सबसे बड़ा स्कोर था दिल्चस्प रिकार्ड की इस फेहरिस्त में दूसरे नमबर पर पाकिस्तान आता है जिसने वर्ल्ड कप हिस्ट्री में सबसे बड़ा रंचेज अपने नाम कर लिया है जी हां पाकिस्तान ने स्री लंका के ही खिलाप सबसे बड़े रंचेस का रिकारड बनाया स्री लंका ने उसे 345 रंचा लक्ष दिया था जो पाकिस्तान ने 49 में उबर में ही आसिल कर लिया इस से पहले है रिकार्ड आइरलेंड के नाम था Ireland ने 2011 के World Cup में England के द्वारा दिये गए 328 रण के लक्ष को पीछा करते हुए 329 रण बनाए थे और सबसे बड़े रंचीज का रिकार्ड अपने नाम किया था जब World Cup में इतने बड़े बड़े स्कोर बन रहे हैं तो यकीनन सतक भी लगी रहे होंगे तो अब जो अगले रिकार्ड्स हैं वो सतकों के रिकार्ड्स हैं जिनके बारे मैं आपको बताने जा रहा हूँ और उनमें से पहला रिकार्ड है एक पारी में तीन सतक लगने का जी हाँ दक्षिय अफ्रीका ने जब 428 का स्कोर बनाया स्रिलंका के खिलाब जिन तीन बनले बाजों ने सतक लगाए वे थे क्विंटन डिकॉप, रासी वांडर, डुसेल और एडन मार्क रिम अगर दक्षिय अफ्रीका और स्रिलंका के मैच में एक पारी में सबसे ज़्यादा सतक बनाने का रिकार्ड बना तो जब पाकिस्तान और स्रिलंका की टीमें आमने सामने आई तो एक मैच में सबसे ज़्यादा सतक बनाने का रिकार्ड बन गया पाकिस्तान और स्रीलंका की बीच खेले गए मुकाबले में चार सतक लगाए पहले स्रीलंका ने बैटिंग की और उसकी तरफ से कुसल मेंडिस और सदीरा समर विक्रमानी सतक बनाए पाकिस्तान ने भी इसका करारा जवाब दिया पाकिस्तान की ओर से इस बार ओपनर अब्दुल्ला सफीक और विकेट कीपर बल्लेबाद मुहम्मद रिजवान ने सतक लगाए यह वर्ल कप हिस्ट्री में पहली बार हुआ जब किसी मेच में चार बैटर्स ने सतक लगाए और उन में से एक और खास बात कि दोनों ही टीमों की विकेट कीपर बैटर्स ने भी सतक लगाए का रिकार्ड एडन मार्करम ने अपने नाम कर लिया है एडन मारकरम ने दिल्ली के अरुण जेटली स्टेडियम में खेले गए मुकाबले में स्रिलंका के खिलाब सिर्फ 49 गेंद पर सतक बनाए और उन्होंने इस पारी को 106 रन तक आगे ले गए यानि उनकी टोटल पारी जो रही वो 54 गेंदों पर 106 रन की रही पस्ट है कि भारत में हो रहे हैं इस वर्ल्ड कप में खूब सारे रिकार्ड बन रहे हैं खूब रन वर्था हो रही है खूब सारे सतक लग रहे हैं अभी मैंने इस वीडियो में फिलहाल वर्ल्ड रिकार्ड सी बात की ऐसे बहुत सारे रिकार्ड हैं जो पर्सनल रिकार्ड जैसे विराट कोली इस मैच में जब उत्रे थे तो 85 रन बनाया जब उन्होंने आस्टेलिया के खिलाब तो कई सारे रिकॉर्ड अपने नाम किये इसी तरह के दूसरे रिकॉर्ड भी बन रहे हैं वर्ल्ड कप के ऐसे ही दिल्चस्प रिकॉर्ड और कहानिया लेकर मैं फिर हा फिलाल नीजेटीन हिंदी के इस वीडियो में इतना ही मुझे विजय प्रभात को दीजी इजाजत नमस्कार